दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मैं नई स्टोरी डिजाइन कर रहा है इंस्टाग्राम।
भारत
जी हाँ दोस्तों, फेसबुक के स्वामित्व वाली फोटो मैसेजिंग ऐप इंस्टाग्राम ने भारत में अपने स्टोरेज विकल्प का एक नया डिजाइन तैयार कर रहा है। इस सप्ताह देखे गए सेमी सर्कुलर चयनकर्ता व्हील डिजाइन ने स्क्रीन के केंद्र में फ्लैश विकल्प के साथ पिछले आठ कैमरों विकल्पों को तीन में बदल दिया है। इसमें लाइव कैमरा और क्रिसेट करने के विकल्प दिए गए हैं। Live feature semi circle frame और ऑगमेंटेड रियलिटी फिटनेस की भी व्यवस्था की गई है। इसके बाईं ओर कैमरा विकल्प, handle free, forward, super zoom और बूम रैक विकल्पों को प्रदर्शित किया गया है। साथ ही इसके दाईं ओर ए आर फिल्टर भी मौजूद है। विकल्प बताया गया है कि टैप टू टाइम, मुझे एक प्रश्न पूछे, सर्वेक्षण और उल्टी गिनती सहित कई विकल्प इसमें दिए गए हैं। रिवर्स इंजीनियर जेम मानचून वो ने मार्च में यह डिजाइन तैयार किया था। वोग में ट्वीट करके कहा है कि इंस्टाग्राम नई स्टोरीज यूजर इंटरफेस का काम कर रहा है जो कि डी एस एल आर के मैकेनिकल सर्कुलर मोड स्विच से प्रेरित है। यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि कितने वैश्विक क्षेत्रों में यह सुविधा पहले से दी जा चुकी है।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी
मोदी सरकार को अमेरिका ने दिया तगड़ा झटका, खत्म करेगा जी एस पी दर्जा। जी हां दोस्तों, दूसरी बार प्रधानमंत्री पद संभालने के बाद प्रधानमंत्री मोदी को अमेरिका से बड़ा झटका लगा है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि भारत को मिलने वाले जी एस पी दर्जे को खत्म करने के फैसले से अमेरिका पीछे नहीं हटेगा। जर्नलिज्म सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस या सामान्य तरजीह प्रणाली अमेरिका की ओर से बाकी देशों को बिजनेस में दी जाने वाली छूट की सबसे पुरानी और बड़ी प्रणाली है। इसके तहत दर्जा पाने वाले देशों को हजारों सामान बिना किसी शुल्क के अमेरिका को एक्सपोर्ट करने की छूट मिलती है। व्हाइट हाउस में घोषणा के मुताबिक भारत का जी एस पी दर्ज पांच जून दो हज़ार उन्नीस को खत्म हो जाएगा। ट्रंप ने चार मार्च को इस बात की घोषणा की थी कि वह जी एस पी प्रोग्राम से भारत को बाहर करने वाला है। इसके बाद साठ दिनों की नोटिस अवधि तीन मई को खत्म हो गई और हाल ही में ट्रंप ने कहा है कि भारत ने अब तक यह आश्वासन नहीं दिया है कि वह अपने बाजारों में अमेरिका को बेहतर पहुंचाएगा। नाम न बताने के शर्त पर अब अमेरिका सफर में बताया कि पिछले एक साल में भारतीय अफसरों के साथ जारी बातचीत के बाद अब आखिरी बार मार्च में हमें यह ऐलान करना पड़ा कि भारत को अब जी एस पी दर्जे पाने वालों देशों की सूची से बाहर कर दिया जाए। भारत का जी एस पी दर्जा पाए देशों की सूची से बाहर होना तय है। अब काम यह है कि आगे हम कैसे बढ़ सकते हैं। आगे का रास्ता ढूंढने के लिए हम narendra modi को दूसरी सरकार के साथ किस तरीके से काम कर पाते हैं। हालांकि उन्होंने यह भी कहा है कि अगर भारत में अमेरिकी कंपनियों को अपने बाजारों में सही और सामान्य पहुंचा दी जाए तो तरजीह व्यापार प्रोग्राम का फायदा बहाल किया जा सकता है। साल दो हज़ार सत्रह में भारत को अन्य देशों की तुलना में जी एस पी का सबसे ज्यादा फायदा मिला था और उस दौरान भारत ने इसके तहत अमेरिका में पाँच दशमलव सात अरब डॉलर का सामान भी एक्सपोर्ट किया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सोनिया गांधी फिर चुनी गई कांग्रेस संसदीय दल की नेता, बारह करोड़ वोटरों को कहा शुक्रिया। जी हां दोस्तों, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यानी यू पी ए की अध्यक्ष सोनिया गांधी को एक बार फिर से कांग्रेस संसदीय दल का नेता चुना गया है। इससे पहले भी सोनिया गांधी यह भूमिका निभा रही थी। आपको बता दें कि संसद के केंद्रीय कक्ष में हुई कांग्रेस संसदीय दल की बैठक में सोनिया गांधी को नेता चुना गया है। पार्टी के प्रमुख प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला के मुताबिक नेता चुने जाने के बाद सोनिया गांधी ने देश के उन बारह करोड़ मतदाताओं का आभार प्रकट किया जिन्होंने इस लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के पक्ष में मतदान किया है। सोनिया गांधी ने नेता चुने जाने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने भी ट्वीट करके कहा है कि कांग्रेस संसदीय दल की नेता चुने जाने पर सोनिया गांधी जी को बधाई। उसके नेतृत्व में कांग्रेस एक मजबूत और प्रभावी विपक्षी पार्टी साबित होगी जो भारत के संविधान की रक्षा के लिए लड़ेगी। संसदीय दल की बैठक में rahul गांधी ने कहा है कि पार्टी के हर एक कार्यकर्ता को यह याद रखना चाहिए कि वह संविधान और देश के हर नागरिक के लिए लड़ रहा है। गांधी ने कहा है कि कांग्रेस के हर कार्यकर्ता को यह याद रखना चाहिए कि वह संविधान के लिए लड़ रहे और आप देश के हर व्यक्ति के लिए लड़ रहे हैं, चाहे वह किसी भी रंग या अवस्था का हो। कांग्रेस अध्यक्ष ने लोकसभा चुनाव के मेहनत करने के लिए पार्टी कार्यकर्ताओं का आभार भी प्रकट किया और पच्चीस मई को कांग्रेस कार्य समिति डब्ल्यू सी डब्ल्यू की बैठक में पार्टी के हार की उम्मीद लेते हुए इस्तीफे की पेशकश करने के बाद rahul गांधी पहली बार पार्टी की किसी बैठक में शामिल हुए हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों एक्शन में मोदी सरकार, मंत्रियों को दिया निर्देश, कहा स्वागत कार्यक्रम से ज्यादा मंत्रालय के कामों पर करे फोकस। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi ने मंत्रियों को निर्देश दिया है कि ज्यादा से ज्यादा मंत्रालय के कामों पर समय दें और क्षेत्र में अपने स्वागत कार्यक्रम आदि से ज्यादा वक्त न बिताएं। कहा जाता है कि प्रधानमंत्री narendra modi ने मंत्रियों को मंत्रालय में कामों पर फोकस करने और कार्य क्षमता बढ़ाने का भी निर्देश दिया है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी मंत्रालय में बैठकों समेत अपनी सभी आधिकारिक बैठकों को मोबाइल फोन का प्रयोग करने पर पाबंदी लगा दी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सचिवालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है कि मुख्यमंत्री चाहते हैं कि सभी मंत्री कैबिनेट में बैठक में शामिल मुद्दों पर अपना ध्यान केंद्रित करें, उन्हें मोबाइल फोन के कारण अपना ध्यान नहीं भटकाना चाहिए। कई मंत्री बैठकों के दौरान व्हाट्सएप पर आए संदेशों को पढ़ने में व्यस्त हो जाते हैं। यह निर्देश हैकिंग और इलेक्ट्रॉनिक जासूसी खतरों को भी ध्यान में रखते हुए लिया गया है।
पहले मंत्रियों को मोबाइल फोन ले जाने की इजाजत थी, लेकिन उन्हें फोन को साइलेंट मोड पर रखना होता था। अब उन्हें अधिकृत काउंटर पर अपना मोबाइल फोन जमा करना होगा और उसके बदले में उन्हें टोकन दिया जाएगा, जिसे दिखाकर वे वै, वैसे वापस समाप्त होने के बाद मोबाइल फोन अपना ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, अगस्ता वेस्टलैंड वी वी I P helicopter मामले में कथित रक्षा सौदागर को जमानत। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली की एक अदालत ने अगस्ता वेस्टलैंड वी वी I P helicopter घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में गिरफ्तार कथित सौदागर सुरेश मोहन गुप्ता को जमानत दे दी है। विशेष न्यायाधीश अरविंद कुमार ने पांच लाख रुपए के निजी मुचलके और इतनी ही रकम की दो जमानत राशियों पर उसे जमानत दे दी है। अदालत ने आरोपी पर सबूतों के साथ छेड़छाड़ नहीं करने और अदालत की अनुमति के बिना देश नहीं छोड़ने समेत कई शर्त लगाई गई थी। गुप्ता के लिए पेश हुए वरिष्ठ अधिवक्ता सिद्धार्थ लूथरा ने कहा है कि आरोपी के जांच में हमेशा सहयोग दिया है और जब भी जरूरत होगी वह जांच एजेंसी के लिए उपलब्ध होगा, क्योंकि भारत में उसकी गहरी पकड़ है। आपको बता दें, ई डी के विशेष सरकारी अभियुक्तों पी डी सिंह और एन के भट्टा ने जमानत अर्जी का विरोध किया है। उन्होंने कहा है कि जांच शुरुआती चरण में है और अगर आरोपी को राहत दी गई तो वह न्याय से भाग सकता है और जांच में बाधा डाल सकता है। एजेंसी ने बाईस मई को गुप्ता के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दायर किया था। गुप्ता ने ई डी के धन शोधन रोकम अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल वह न्यायिक हिरासत में है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बिन पानी सब सुन, महाराष्ट्र में सैंतालीस साल से सबसे भीषण सूखा। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के अहमदनगर में कई गांव भयंकर सूखे की चपेट में आ गए हैं। साल उन्नीस सौ बहत्तर के बाद महाराष्ट्र में इक्कीस हजार गांव सूखे से जूझ रहे हैं। इलाके के लोग बताते हैं कि साल उन्नीस सौ बहत्तर में इलाके में तो पानी था लेकिन खाने के लिए कुछ नहीं था। उस साल सौ प्रतिशत बारिश हुई थी, लेकिन साल दर साल मानसून कमजोर होता जा रहा है और आज लोगों के पास खाने के लिए अनाज तो है मगर पीने के लिए पानी नहीं है। कमजोर मानसून के बाद सरकार ने साल की शुरुआत में तीन सौ अंठावन से एक सौ इक्यावन तहसील को सूखाग्रस्त घोषित किया था। पूरे राज्य में बांधों के कुल सोलह फीसदी पानी बचा हुआ है और माड़वार में सिर्फ तीन फीसदी पानी लोगों के गुजर बसर के लिए बचा हुआ है। मानसून आने में अभी पंद्रह दिन बचा हुआ है। आपको बताते कि जल गांव में अनाज उगाने वाला किसान भगवान कृष्ण बीते चार महीने से ट्रैक्टर से पानी खरीद कर अपने बागान में सींच रहा है। लगभग बीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर खरीदते खरीदते आज उसके बगीचे का वो डेढ़ लाख रुपए कर्ज हो गया है। बाजार में अस्सी से एक सौ अस्सी रुपए प्रति किलो बिकने वाला अनाज आज मई जून की तपती गर्मी में इस बगीचे में ही जलकर राख हो गया है, यानी किसानों को घाटे के अलावा कुछ नहीं मिला है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी सरकार दे रही है बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा, घर बैठे मिलेगी मदद। जी हाँ दोस्तों, दिन प्रतिदिन महंगाई बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से पढ़ाई पर किया गया खर्च लगातार बढ़ता जा रहा है। माँ बाप की इस परेशानी को समझते हुए मोदी सरकार ने प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना शुरू की है।
इस योजना के तहत सरकार बच्चों के पढ़ाई के लिए दो तरीके से मदद करेगी। एक तो केंद्र से दस से अधिक मिनिस्ट्री एवं विभाग के स्कॉलरशिप स्कीम के माध्यम से पैसा दिलाया जाएगा और दूसरा उन देश में पैंतीस बैंकों द्वारा चलाई जा रही पंचानवे लोन स्कीम के माध्यम से पैसा मिलेगा। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार की दस से अधिक मिनिस्ट्री की ओर से पढ़ाई करने वाले बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाएगी। प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना के तहत इस स्कीम को एक प्लेटफॉर्म में लाया गया है। प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना के तहत एजुकेशन लोन लेना आसान हो गया है। इस पोर्टल पर एजुकेशन लोन के कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म उपलब्ध कराया गया है। अब तक देश में पैंतीस बैंकों के इस पोर्टल का एजुकेशन लोन की पंचानवे प्रतिशत स्कीम पंजीकृत की गई है। इसमें S B I, I D B I bank, bank of India और केनरा बैंक शामिल है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह पोर्टल कैसे भरना होगा। अगर आप प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको पोर्टल पर लॉगिन करना होगा, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। लॉगिन से आपको रजिस्टर करना होगा और लॉगिन करने के बाद आपको लोन के लिए अप्लाई करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार क्या क्या फायदे देगी। जी हाँ दोस्तों, छात्र छात्राओं के लिए एजुकेशन लोन से संबंधित सवाल एवं शिकायत हेतु ईमेल की भी सुविधाएं उपलब्ध है। लोन आवेदन की स्थिति को देखने के लिए डैशबोर्ड की सुविधा उपलब्ध है। बैंकों के शिक्षा लोन एवं अन्य स्कीम की तरह एक जगह जानकारी दी जाएगी। लोन लेने के लिए कॉमन प्लेटफॉर्म की वजह से छात्रों को एजुकेशन लोन के लिए सीधा इधर उधर भटकने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आपको बता दें कि कैसे यह लोन को आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, विद्या लक्ष्मी योजना के रजिस्ट्रेशन पूरा करने के बाद आपको एक ईमेल आईडी एवं पासवर्ड मिलेगा। इसके बाद आप ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन कर सकेंगे। एजुकेशन लोन के लिए आप कॉमन एजुकेशन लॉगिन फॉर्म पर भर सकते हैं। विद्या लक्ष्मी योजना के तहत एजुकेशन लोन लेने के लिए आपको अपनी सुविधा के हिसाब से लोन के लिए आवेदन करना होगा। लोन मंजूर होने के बाद आपको इसी पोर्टल पर उसकी जानकारी मिल जाएगी और आपके खाते में पैसा आ जाएंगे।